इस फॉर्मुले को डिराइव करने का तरीका एक तो यह है। लॉरेंस फॉर्स के कंसेप्ट को EMF इंड्यूस्ट में लगा देंगे, EMF इंड्यूस्ट हैने की V, यह रॉटल में। दूसरा तरीका यह है, यहां पर क्या हो रहा है, B constant है, area चेंज हो रहा है, यह तो हमें पता ही है, EMF इंड्यूस्ट चेंज इंड्यूस्ट होता है, Dc by duty with time, माइनस लग रहा है, अब यहां पर, अब हम जानते हैं की flux क्या होता है, B dot A, area को यहां पर L into X कर दिया, यह L है, यह X है, ठीक है, B बाहर निकला है, L B constant है, चेंज यहां पर क्या हो रहा है, X समय के साथ, तो Dx by dt यहे, इससे भी VBL आ जाएगा positive में, क्योंकि X negative में change हो रहा है, मतलब घट रहा है ना, तो इसलिए,